वनरहें कि उच्तम न्याले की बिवस्था के अनुजार नीजी भावनों के उपर रास्तिय जंडा को फाहराना 10 के तहत हर नागरिक का मौली का धिकार है। बनेगे किसा अनुचरी। जबसिए कजएक 40 उनुनीस के एक के टहतीच अगला कुछ। मुल्ड समिधान में प्रविस्टि और प्रविस्थियां वह मिलान करना है। संग सुची में कितने हैं। समवर्ति इस चुची में कितने हैं तो संग में सब क्यां यहद्र यह कर्से कंदेख़ने मुझन यहां तो यानि कर्रेक्ट एक अनर हमारा ऑप्सन नंबर बन गया भारती समिधान के जो है साथ वी अनुसुची में के अंदर और राजे के बिद जो है सक्तियों का विभाजन का विषय दिया गया है इसके अंदका 3 अनो सूचिया है राज्ये सूची संग सूची और सम वर्थादी सूची अभी संग सूची में क橋 प्रिम्व समय उइं 59 हो गये हैं राज्य सुची में 52 हो गया है पहले 66 था यह 47 है फोर्टी सेवन कब था पहले था अभी वर्तमान में 52 हो गया है ठीक है अगला देखिए कहराय भारती समिधान की परस्तावना में समाजवादी सब्द की संसोधन के तहत जोड़ा गया है बताएए तो 1976 में जुरा गया था 42 में सब्धान संसोधन आंसर बनेगा ए अगला है निमलिखित में गलत बियान कौन सा है आपको पढ़के बताना है तो आई हमनों रडीट करते हैं और देखते हैं कौन सा गलत बियान है इसमें देखें कहरा है पहला कि लोग तंत्र में समाजिक विभेद का राजनितिक पर अवस्य परभाव पढ़ता है यह तो बिल्कुल सही है अगला क्या है लोग तंत्र समाजिक विभेद के अधार पर देश को विखंडित करने के साहता होता है यह प्रूरा तरसे गलत है दोस्तों यहीं से हमारा अंसर मिल गए, कर्रेक्ट अंसर, बी होगे, हमें क्या कुछ न था गलत बयान को, अगला कुछन देखेगा, और सत्य मेल को चुनना है हमें, और सत्य मेल को चुने, देखेए अनुछिद 48 में क्या है, समान नागरिक कूर्ड दिया हुआ है, समान नगरी कोंड अगला क्या है कि अनुशेद 50 में दिया हुए है पारामबिक बाल लिया वस्था का देख भाल अनुशेद 49 में ग्राम पंचायद का गठन दिया है अनुशेद 40 में कारेव का अधिकार है ग्राम पंचायद के और अनुशेद 45 में है समान कारे के लिए समान तो इसमें कौन सा सही उत्तर है बताई तो यह सभी हैं correct answer D होगा आपका सभी correct है सभी अनुषेद असद्य मेल कोछ नहीं है न तो असद्य कि सभी क्या है उप्यूग सभी होगे क्यों क्यों कि 48 में पता है क्या आता है अनुषेद 49 में आता है तो यह भी खत्म और अनुषेद 40 में आता है ग्राम पंचायत का संगठन तो यह भी कैंसिल अनुषेद 45 में आता है क्या कि 0-6 वर्ष के बच्चों को देख भाल के लिए सिक्षा का प्रवंद करना राज्य सरकार का दाइत है तो यह भी आंसर बनेग सभी राष्टी क्रित बैंक है आंसर बनेगा राइट अंसर दी अगला देखी पर्यावरनिये कुछ नेट्स पर्यावरनिये कुछ नेट्स वक्र पर्यावरनिये छती एबं प्रतिवेक्ति जीडिपी के मध्य संबंद तरसाता है यह परिवर्तनिये कुछ नेट्स वक्र का अकार किस परकार का होता है तो उल्टा यू अकार का होता है किसा होता है उल्टा यू अकार का होता है ना नेक्स गुशन देखेंगे हम लोग तो बूल्स एंड वियर्स का संबंध किसे है बूल्स एंड वियर्स का संबंध किसे है तो यह संबंध थे स्टॉक एक्षेंस से आ अंसर बनेगा भी हैं अग्ला है 1917 की पहली रूची क्रांथी किस दाना नाम ञाने है 9 वॉल्हज़िक सेवी की करंथी इस करंथी का नेता जू कौन ठी fever odvection78 और रूसी क्रंटी के द्वारा बर्फम भर्फम बार मजदूर की सरकार की गठन किया गये था काल माक्स जो है समाजवाद के वैग्यानिक अधार दिया समाजवाद का परियोगिक घर पुर्व सोवीद संग में हुआ था रूस गांधी जी दुआरा परकासित प्रथम समाचार पत्र कुन था इसका नाम था इंडियन ओपेनियन क्या नम था और नागरिक अधिकारों की मांग है तुद दक्षिन अभडिका में जो है इंडियन ओपेनियन अख़बार को सुरू किये थे अगला कुशन हमारा क्या है कि बराबर पहारी की गुफाओं के विशाय में निमलखित में से कौन सा एक सही नहीं है कौन सा ही नहीं है देखिए कह रहा है क्या बराबर पहारी पर कुल चार गुफाओं है बिल्कुल सही है कह रहा है तीन गुफाओं के दिवारों पर असोक के सिलालेक उतकिन है यह भी सही है कह रहा है यह अभिलेक इन गुफाओं की आजीवकों को समर्पित होने का उलेक करता है यह भी बास है यह अभ ब्राबर पहारी की गुफाएं हैं उत्करिन अभिलेक तीसरी सतावदी इसा पूर्फ से संबंद छठी नहीं तीसरी से हैं अगला देखे भूदान अंदोलन किस ने सुरू किया था 18 अपरिल 1925 को भूदान अंदोलन बताईए तो आंसर क्या बनेगा राइट एंसर सी सब्सक्राइब, भूदान अंदोलन का समद्ध भ हावे से रहा है है भूदान अंदोलन में भाई अंधरपर्देश में पराथ हुआ था व्यकतिगत सत्याग्र गिरफ तर कुछ स सब्सक्राइब है तो तर्क के समान आठ जो 31 से तो उसी तरह 13 किसे सम्मादित होगा यह हमें बता ना है तो देखें पांच 19 से कैसे समान निस है तो पांच चोगा भीस में से तो यह कर याँ कोit già सिवगेत कि एसमें से क्या बोला है कि यह सिदे होगा अगला कोशन देखिएगा क्या क्या कि एक फोटो के देखते हुए अंजली ने कहा वह मेरे पिता की इकलोता बेटा है वह मेरे पिता का इकलोता बेटा है फोटो में दिख रहे वेक्ती का अंजली से क्या समझत है भाई होगा उसका सिधे दिख रहा है कि अंजली कहा है अंजली ने कहा है कि वह मेरे पिता मतलब इनके पिता बेटी हुई तो इकलोते इनका बेटा क्या होंगे इनके भाई होंगे न पंजली के तो आंसर क्या बनेगा हमारा इसका बिद्रोह का हो जाएगा लोयल्टी क्या हो जाएगा निस्टावान अंसर बनेगा राइट अंसर हमारा सब्सक्राइब क्या होता है इसका मतलब होता है उच्छा पुर्वक देखना एनसर क्या बनेगा इसका राइट एंसर वाचिंग एनरजी ली अंसर बनेगा करेक्ट एंसर ए क्या है कंफ्यूजण इसका अंसर क्या बनेगा इसका ऑंसर क्या बनेगा है उच्छा फिल ख दिखिंग अगा इस Consequently, the side are dash, the side are equal, answer A बनेगा, select the most appropriate word, segment for the bold word in the giving sentence, क्या है, Pintu has been advised to reduce smoking by his family doctor, तो reduce के लिए क्या यूज़ करेंगे हैं तो reduce मतलब कम या घटना होता है, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे क्या, cut down, answer बनेगा D, cut down, choose the most suitable English translation, क्या है, वे दो दिनों से बिमार है, तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, बताइगे का, he has been sick for two days, answer बनेगा, option B, select the most, select the option that can be used as a one word, substituted for the given group of what, क्या है, a piece of a living tissue, or plant, that is, transplanted, surgically, क्या बनेगा, इसके लिए क्या बोलेंगे हम, मतलब, कहने का मतलब, यहां पर क्या होगा, कि कमल, कमल बांधना या परत्या रूपन करना, तो answer क्या बन जाएगा, answer बनेगा, हमारा, graft, answer बनेगा, B, government मतलब क्या होता है, यहां पर, G, O, U, R, M, E, T, government मतलब होता है, खाने की सौकीन है, ग्राइट मतलब क्या होता है, ग्राइट मतलब बीने पैसे कहीं किया गया, निसुलक, काम, अगला है, gracious, gracious मींज क्या होता है, दयालू, नेक्स्ट कह रहा है, select the most appropriate, collecting, what to fill in the blank, क्या है, बताई यह क्या होगा यहां पर, तो answer बनेगा, visionary, answer बनेगा, हमारा right answer, see visionary, मतलब इसका मतलब होता है, visionary leadership card होता है, तूर्थ सिन नित्रुट्ब, अगला कोचन देखे, अनुछेद के निम्लीखित वाक्यों को सही करम में हमें लगाना है, तो देखे, कि यह क्या है अनुच्छे कि आप लगा सकते हैं कि पहले उठाए फिर भी फिर सी ऐसे उठा के आप बना सकते हैं तो चलिए हमनों पहले आंसर वाला उठाते हैं ऑप्शन B को ठीक है पहले बोला है कि दमाद दमो का इतिहास जो है बहुत प्राचीन है दमो का जो है इतिहास क का पाल पालन रहा है कि पांचवी सदी में यह पाटली पुत्र के भवें सकती साली कुप्त समराज्य का हिसा था इसका सबूत जीले के बिविन अस्थान पर पाए जाने वाले सिलाले सिक्के दुर्ग मंदीर दुर्गा मंदीर वो अन्यवस्त हुए हैं जिनका संबंध कि स समुद्गुप चंदगुप के सासनकाल से था तो आंसर क्या बनेगा आंसर बी हमारा करेक्टर राइट एंसर होगा सूर्दास और नंद दास की कावे रचनाओं की भासा कौन सी थी इन लोगों की रचनाओं की भासा कौन सी थी बताइए तो आंसर बनेगा राइट एंसर भी ब्रज भासा थी कैसी थी अगला कोशन देखें कह रहा है कि देख लो ताकेत नगरी है यह यही स्वर्ग से मिलने गगन जा रही है इस पंक्ती में किस अलंकार का प्रयोक्या देख लो साकेत नगरी है यही स्वर्ग से मिलने गगन जा रही है इसमें कौन सा अलंकार है तो आंसर बनेगा बी 30 योक्ति अलंकार है बताए इसमें कौन सा ही बाक्य है तो आप देखेंगे मैं सारी रात जगता रहा है यह यहां पी और अंसर होगा ऑप्शन बी अगला देखें सुध वर्थनी का चैन करने इसमें सु तो आंसर देखेए गया मिर्तुन जय करेक्ट ऐसर थी बनेगा उस्ताद का प्रैवाच बता दी जी ग उस्ताद का प्रैवाच्षी होगा उप्यूग्त सभी Caf होगा निपुन होगा गुरु सभी होँगे अंसर अग्य में वाक्य के लिए उसके नीचे विकल्पों में से उसके परकार को चिनहीद करना है जो करे सो भरे तो इसके लिए क्या यूज करेंगे यह मिस्र वाक्य कैसा मिस्र आंसर बनेगा सी अगला कुशन है कि रेकिये वाक्यांस के लिए एक सब्द का हमें चैन करना है क्या है भारतियों की बुरा दसा देखकर गांधी जी का मन द्रविद हो गया तो आंसर क्या बनेगा यह पर दूर दसा करेक्ट अंसर बनेगा सी दूर दसा बुरी दसा के जगह पर क्या लिखेंगे दूर्दासा देखकर गांधी जी का मन जो है द्रविद हो गया अगला है कि जब उत्ता लेंस 40 cm दूरी पर वस्तु को रखा जाता है तो उस वस्तु का एक अभासी परतिमीं बनता है तो लेंस की फोकस दूरी क्या हो जाएगी लेंस की फोकस दूरी 40 cm से अधिक हो जाएगी आंसर बन जाएगा राइट एंसर सी इसका एमेस टूपर में सब जैसे होगी क्यूं क्यूंकि इसके जस्ट कहां पर बनेगी पीछे बनेगी है न और बरी बनेगी तो इसलिए 40 से अधिक होगी अगला है कि एक वस्तु प्रिथ् करना भीपरित होती है प्रिथ्वी तथा चंड्रमा की कारण में उत् Neil पिर्थ्वी तथा वपगरह के बीच लगने वाले बनेगी के बरे ब़ाबर होते हैं आपको पत हैं वहार बराबर क्या होता है द्रवमान गुन्य गृत्वे त्वरन होता है प्रित्वी के केंद पर जो है वस्तु का भार क्या होता है सुन्ने हो जाता है यदि प्रित्वी का कुनिय वेग सत्र गुना बढ़ा दिया जाए तो विश्वत रेखा पर वस्तु का भार भी क्या हो जाता है सुन्ने हो जाता है अगला कोशन है मरा कि तीन प्रतिरोध दिये हैं चार दो चार ओम को स्रिंकला बद यह उन समनांतर करम में जोरा जाता है तो संयूजन का जो सम्तुल्ले प्रतिरोध क्या होगा यह आपको बताना है तो चली हम लोग बना के देखते हैं क्या आंसर आ रहा है इसकी यहां पर द सिर्ग लापथ में जोंड़ करता है कि तो हमारा राही ग। एक आया दस और एक आया एक तो आंसर क्या बन गया राइट एंज रहमारा एग बन गया अगला कुछ ने कि कह रहा है विराम आवस्था में इस्तित एक पिंड जब एक आएक बहुत से टुक्रों में बढ़ जाता है तो फटने से बने टुक्रों के समवेग का यूगफल क्या क्या होगा तो यह होगा सुनने आंसर बनेगा यह क्या हो जाएगा सुनने होगा आपको पता है कि प्रारंविक आवस्था में बंग राबर टुक्रों का फुल समवेग का यूगफल होता है अगला कुछन देखेंगे हम लोग तो कहरा एक ट्रांसफर्मर पर्योग किया जा कि एवल एसी को परिवर्थित करता है कौन ट्रांसफर्मर यह डीसी में कारें नहीं करता है यह अस्थैतिक तंत्र है इसकी छमता जो अन्ठानवे परतिसर्थ तक होती है कि अगला कुछन देखेंगे कह रहा है कि दो प्रोटॉन प्रस पर एक गुन्य दस के पावर माइनस दस सेंटीमीटर की दूरी पे रहे है तो उन पर जो क्रिया सिल्बल क्या है यह हमें बतानी है तो वह कौन से क्रिया सिल्बल है इसमें तो आप देखोगे प्रोटॉन के और आवेस वैसे होती कि नहीं है पोजेट्टि में रहती है 1.6 इंटू 10 दू दी पावर माइनस 19 कुलम होती है ना पोजेट्टि में रहे और निगेट्टि में रहती तो वह क्या होती है वह इलेक्ट्रॉन की भैलू होती तो यहां पर हमारा आंसर क्या बन जाएगा करेक् डाले वह में एक प्रेरित धारा उत्पन करता है प्रेजित धारा के परिनाम को बढ़ाने के लिए इनमें से किस वीधी का उपयोग किया जा सकता है 11 अगा उनेगा हमारा राइट-णीर देखेंगे तो कुंडली में फहरू की संख्या में बृधिझा यह बात सही है दूसरा है चुमबक की गति में बृधिधी करना यह भी करेक्ट उन्डली के तारगे पढ़किर्ती रोद में बिल्कुल नहीं निम् علीम बतानी है तो किसे विश को अपरती बराबर होती है दुर्स्त वस्तु अतर है अनन्थ पर इस वस्तु का कहा पर बनती है पौकस बनती है तो इसलिए आंसर बनेगा बी ऑमोनिया गैस किस परकार की होती है अमोनिया गैस《जो होती है रंगहीन आंसर बने गड़ी कैसी होती है रंगहीन होती है अमोनिया नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का योगिक है इसका सुद्र होता है एन एच थिरी होता है यह तिक शन गंध वाली रंग हीन गैस है और यह हवा में हलकी होती है हवा से क्या होती होती है इसका वास्थ गनत पता है कितना होता है 8.5 होता है यह जल में अती विला है परिवसाला में जो है अमोनिय को लाइड तथा भुझे हुए सुक्स चुने के मिश्रन को गर्म करके से प्राप्त किया जाता है अगला कुशन देखेंगे हम लोग तो गुजरात विजय 1572 इसवी की यादगार में अकबर ने निम्लिखित में से किसका निर्मान काया था तो बुलंद दर्वाजा का निर्मान किया था अंसर बनेगा भी बुलंद दर्वाजा बुलंद दर्वाजा का निर्मान कारे गुज गुजरात में अक्बर ने प्रथम बार सम्मुद्र को देखा था मालवा के सासक बाज बहादूर को भी पराजित किया था बाज बहादूर और उनकी पतनी रूप मती निर्त और संगीत में निपुन थे जमा मस्जीत का निमान सा जहां द्वरा तिली में करवाया गया अगला पंजाब का नेपुलियन महराजा रंजीत सिंग को कहा के है इरान का नेपुलियन नादिर साह को कहा जाता है अगला है और पी आर आर पी का सम्बंद किस छेत्र से है तो यह आपदा परवंधन से है आंसर बनेगा हमारा दी राइट अपदा परवंधन टेखिए इसका सब्सक्राइट और अगर दिखेंगे हम लोग तो सुभाज शन्द बोस्ट ने निकवा दूल को में की है नाम देया था इंता है ए उसका नाम दिये थे तो स्वराज दूप आंसर बनेगा लगा भी स्वहराज दूप नाम दिते सुभाश्चनद बोस ने अंडबान का daranआ मशाइद रखा था यह लोए यह यह नाम रखा था साहीद रखा थांड़ीप नॉम्ब्छ रांग नगर वरत्मान मनिपूर में अपना जंडा फार आया था रुबाशन बोस ने स्वतंता संगर्ष के दोरान नाजी जर्मनी में फ्री इंडियन लीजन नावक सेना बनाई थी अगला कुशन देखेंगे हमनों तो भारतिय वन अधिनियम पारित हुआ था कब यह पारित जर्मनी में नेक्स सुशन आता है कि न्याइक पुर्वालोकन की यह बताई किसमें तो आंसर बनेगा सी भारत और यूएस में असर सी भनेगा mi USA में 2022 मेंनी आखंट 8853 में न्याइक समिधान में न्याइक पुर्वालोकन उच्छचतम नियाले की सक्ति यूए से से लिया गया है और भारती समिधान के नुचे 13226 आदी से जो है उचितम और उचे न्याले की न्याइक पुरावलोकन की सक्ति का प्रमान मिलता है अगला है निमलिखित में से किस ने नौकर साही को महादूपी उपद्रव बताया है उपद्रव बताया है तो आंसर बनेगा हमारा भी थॉमस थॉमस कारलाइल थॉमस कारलाइल बताया है नस्वी सताबदी के ब्रिटिस लेखक में अक्सर महादूपी उपद्रव के रूप में नौकर साही को लोक तंत्र परतिरोधी के रूप में एंगित किया है अगला कुछन है प्रथम लोग सरंपी के पृता है 1952 में किया लोग सब्सक्राइब मीड़ा ठाल थी मेरा कुमार थी और स्मीतर तो भारत के प्रथम दलिटें स्विकर ऑतलियोगी थे घारत के सबसे यृ-टी-बली एंथ् स्टमान में स्पीकर ओम बिड़ला है फिर से अथार्वी जो अभी लोग सभा होई है उसमें भी उन्हीं को चुना गया है समिधान के अनुछे 93 में लोग सभाध्यक्ष और उप उपाध्यक्ष पद का उल्ले किया गया है अगला कुशन है मारा कि यदि पंचायत भंग होती ह है तो किस अवधी के अंदर निर्वाचन होंगे कितने अवधी के अंदर में तो वह हो जाएगा चौह माह के अंदर में अंसर बन जाएगा सी यहां पर घाटे की विर्थिय विवस्था का अर्थ विवस्था पर क्या परभाव परता है क्या परभाव परता है तो मुद्रा पूर्ति में बढ्रोत्री होती है अगला कु yolा सबस्जशन है उपभुशटा स्क्षान अधिम्क खेहां उपभुख्टा का धिकार के पताई तो आंसर क्या बनेगा हमारा राइट अज़ित अर्थ बिवस्ता अधारित है या अधारित है मिसरी तर्थ बिवस्ता पे आंसर बनेगा दी निमलेखित नदियों को ध्यान में रखते हुए कावेरी नदी की साहिक नदीए की पाचान हमें करना है तो कौन-कौन हैं बता दीजे यह जो है आपका अमरावती है भवानी है और हिमावती है तो आंसर बनेगा राइट एंसर भी दूद गंगा नहीं है दूद गंगा तो किरिश्णा की नदी की साहएक है दूद गंगा हो गया भीमा पंच गंगा तुंग भद्रा मूसा कोईना यह सब क्रिष्णानदी की साहिक है अगला है दिए गए वेंजन को हमें सरल करना है तो बहुत ही यह सबसे पहले यह रेक्डिंग वाला हमें करना है पतलो आठ में से तीन उखाटा देना सबसे पहले पांच और यह जो मीड ब्रेकेट है इसका यूज पहले करना हमें जब पा हम एक प्रमी 178-8 मिटर से एक चोर को देखता है चोर भागने लगता है और पूलिस कर्मी उसका पीछा करता है यदी चोर और पूलिस कर्मी की चलकरम सा 21 km पर थी घंटा और 22 km पर थी घंटा है तो पूलिस कर्मी दुआरा पकरे जाने से पहले चोर को कितने किलो मीटर दूर भागना होगा तो चली हम लोग बनाते हैं बहुत इंपर्टन कोश्चन है यह ऐसा ही लोजिकल ली कोश्चन आएगी आपको ठीक है तो सापक से चल क्या हो जाएगा पहले तेश में से हमें 21 घाटा लेंगे कितना गया दो ँदो कियाई वह्पा पहले कर नहीं में पर सब्सक्राइब कर दिए तो आप पांच बट्ते sodium और अठा शौक झाल जाएगा तो कितना पर सब्सक्राइब होगा कि यह हमारा डिस्टेंस था यह हमारे पास स्पीड तो हमारा टाइम नीकल गया इतना सेकड़ अब चोड़ द्वारा भागी गई दूरी कितनी है तो चोड़ द्वारा भागी गई दूरी 21 के रफ्तार से भाग रहा था आज बट्टे 18 से इसे मीटर पर सेगन में फोर पॉइंट फोर तो इसको काटी इस से तो कितना आ जाएगा लगभग 1134 मीटर आ जाएगा इतना डिस्टेंस वह भागा है दोड़ने से पहले मतलब पकराने से पहले तो आंसर कम बनेगा 1134 मीटर आंसर सी बनेगा कहरा है समान धारिता छमता वाले दो पात्र दूद और और पानी के मिस्रण से भरे हुए पहले पातर में दूद और पानी का अन्पात क्या होगा वह हमें बतानी होगा तो छलिए हम लोग तो यह 3 बट्टे और 14 आंखी है क्या है पहले पातर में दुद की मاتरा और पानी की मातरा कितनी वह जाएगी तो 11 बट्टे yeah यह लिखो मिल्क और यह लिखो वाटर पहले पात्र में और दूसरे पात्र में आप देखोगे क्या है तो दूसरे पात्र में नौ बट्टे नौ इस्टू इलेवन है तो नौ इलेवन जोड़ दोगे तो बीस यह हमारा क्या है मिल्क का दूसरे पात्र में और इलेवन इस्ट दूसरे में आया है वाटर और पहले वाला वाटर के जोड़ देंगे 11 बट्ट चोड़ा तो जोड़ी तीन बट्टे चोड़ा प्लस नो बट्टे 20 को हम लोग रेसियू में देखते हैं 11 बट्टे 14 प्लस 11 बट्टे 20 अब यहां से LCM लेके बना दीजिए से इतना हो जाए गई 140 140 पर बनाओ गया आप तो यह 30 और प्लस 63 यह रखते हैं लोग यह 110 प्लस 77 क्यों क्योंकि LCM हमारा 140 हो गई इसका अब देखो 140 140 तो यूँ ही कट गई क्या अब इस दोनों को देखो क्या आ रही है साथ और तीसाथ को जोड़ोगे तर 93 और इसे आड़ करोगे 110 और 87 को आ जाएंगे 187 अब इसे आप डिविजबल करके देखो क्या कट रही है और तो नहीं नहीं कट रही है यानि कितनी आगे यादी और 187 तो आंसर बनेगा हमारा आपसर नमर एक BBQ सब्सक्राण इस और 12 पर 30 सबसे महिला यदि पूरू यदि पूरूसों की उससत आयो 25 और महिलाओं की उससत आयो 50 तो सबसे तो सभी सबसे कि ऐससे कि उसत आयो कितनी होगी हमें बतानी होगी तो माना कलब में पूरुसों की संख्या इसमें 88 है तो महिला कितनी हो जाएंगी 12 ठीक है यह मेल है तो यह कितनी हो जाएंगे तो 88 मेल कितने हैं 25 ठीक है और प्लस 12 वाले कितने हैं तो 50 बटे टोटल कितने हो जाएंगी तो 100 है टोटल बटीपल कर यह कितने आजाएंगी यह 200 हो जाएगा प्लस 1260 यह 200 होगा बट्टे सो बाइस चोई जोड़द होगे तो कितना हो जाएगा 2800 बट्टे सो दो हजार आठ सो बट्टे सो आठ यह हम लोग निकालते हैं कितनी हैं कि पहले क्या हो रहाए बिर्दी हो रहा है तो हम सपूच करते सो है इस में बिर्दी हो रहा है 125 बट्टे सो करेंगे फिर क्या हो रहा है 25 तो 75 हो जाएगा 2600 करेंगे तो यह तीन करोगे तो टोटाल आजेंगे 93.75 93.75 आएंगे और 93.75 का हमें पुरा पर्सेंटेज निकाल ला है तो पाइल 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 हंडेड और इसे हटाओगे तो यह हंडेड यानि यह और यह केंसिल हमारा क्या आएं 93 75 फी रहने देते हैं आखरी वह हटाए तो फिर से तो इतना ही रह गई है हमारे पास होगे तो इसका जो है 93.75 है हमारा इसे फ्रैक्शन में हम करते हैं तो कितना हो जाए 93 सही 3 बाइ 4 तो देखी कोन सा है हमारा फ्रैक्शन में 93 सही 3 बाइ 4 राइज हों सा डी है अगला देखी कह रहा है क्या यदि विरीत की पड़ी थी क्या कह रहा है चो आठ है तो विंदू वह तो तिरिया 10 है तो केंद्र का नेदे सांख निकान ले के लिए आपको पता होना चहिए क्या तो 6-0 मतलब क्या होना चहिए 6-0 का होले स्कूर प्लस 8-0 का होले स्कूर यहीं नहों होता है कि इक्वल कितना दिए है 10 चलिए चौ में से 0 घटा ये 6 मतलब 36 को जाएगा प्लस यह करिए 64 होगा इक्वल तस इस दोनों की इड़ करनी कितना हो जाएगा तो दस ऑगया हमारे तौ क्या केंदर करने दें संग क्या आ गए हमारा 00 आ गया न वांसर क्या वन गया रिट अंसर यही रखे तभी तो दस आया ना अगला देखे कह रहा है कि उस तिर्भूज का श्यत्पल गयात करें जिसके भुजाएं की लंबाई आठ दस और बारा संटिमीटर है तो आई हम श्यत्पल निकाल लेते हैं इसका क्या हो जाएगा यह निकालना आपको फर्मूला पर यूज क करना होता है तो 15 आगया स अब हिरोंड़ फर्मूला यूज करोंगे तो आब क्या होता है स in to s-a into s-b into s-c यही न होता है तो यह तीनों का यूग था हमारा तो S, S कितना आगे 15, और गुणे 15 में से आप A8 घटा दोगे तो 7, 15 में से आप 10 घटा दोगे तो 5, 15 में से आप 12 घटा दोगे तो कितना 3, यह बचेगा हमारा 15 रूट में, ठीक है, अब इसे आगे कलकुलेट करो, तो कितने हो जाएंगे, यह 15 और यह 15, तो 2 हैं, तो एक ब अगला देखे, एक समचत्रभूज के अकार वाले मैदान का छेटफल, हेक्टेयर में क्या है, जिसकी भूजा 146 मीटर है, और उसका विकर्ण 192 मीटर है, तो आई हम लोग बनाते है, समचत्रभूज के अकार वाला मैदान है, हमारा ठीक है, देखिए, आपको ज़स पता है देखे, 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 तो इसे कितना घटा दोगे इसका होले स्क्वार कर दोगे तो आपके गटा दो तो कितने आ जाएंगे आपके 004 इसमें घटा दोगे तो कितने आजाएंगे टोटल है और एट तो कितने आगे हमारे 48,400 इस 48,400 का क्यार रूट निकालोगे तो 444 किया होता है 22 होता है और एक 0 लेलो यानि कितना आगे हमारे पास 220 मीटर आ गया तो सम्षत भूज का शेत्वल क्या होता है आको पता है वन बट्टे टू डी वन इंटू डी टू होता है एक बट्टे दो डी वन कितना है हमारा दी वन जो है 112 में गुन्ने दूसरा क्या है 220 काटिए इसको 110 1902 और 110 में गुना करना ओगे तो आप कितने आ जाएंगे हम्हिंट करना है we उर हमें 10,000 के लिए 20,000 से डिवाइड करना है 10,000 से डिवाइड कर Tale को बट्गे-ट, गुना कर की याज करूगे एक एक दू ओप्सन नमर कौन सा है हमारा राइट एंसर डी है अगला दोख़ोंगे तो फेन पलावन भी धी किस खनीज की संदरता बढ़ाने के लिए पुरेव किया जा सकता है तो आंसर बनेगा चैलको पाइड़ाइट चैलको पाइड़ाइट एबनेगा चैलको पाइड़ होता है c u f e s 2 होता है c u f e s 2 होता है यह कॉपर कायस का है किसका है अगला कुशन दखोगे तो गहरी समुद्री गोता खोरो द्वारा किर्तिम स्वास के लिए उप्यूक्त की जाने वाला मिश्रन कौन सा है तो वह मिश्रन जो है हिलियम प्लस ऑक्सीजन आंसर बनेगा भी अगला प्रस्ण है कि अक्रिये गैसों का परवान मियता क्या होती है अक्रिये गैस का क्या होता है तो आंसर बनेगा हमारा एक होता है कितना होता है एक होता है अगला प्रस्ण के अक्रिये गैस कौन-कौन होते हैं आपको पता ही होना चाहिए इसके नाम कौन-कौन है तो हि हभी क्या है यह सभी अक्डिये कैसे हैं लाते हैं दूसरे के डाचरने में तत्व क्या जो शारला यह जद यह वो कहला किसका करते हैं CCL फोल का उपयोग करते हम आग बुझाने के लिए अगला कुशन देखोगे तो ब्लीचिंग पाउडर बनाने में सामिल सही रसाइनिक अभिकरिया का हमें पहचान करना है तो आप देखोगे तो सही यहां पर रसाइनिक अभिकरिया है CAOH का होल ट्वाइस प्लस CL2 यह बनाएगा CAO CL2 प्लस H2O बनाएगा ब्लीचिंग पाउडर को कैल्सियम अक्साइड कोलोराइड कहा जाता है यह पीले सफिद रंग का कैल्सियम का अक्साइड कोलोराइड चून होता है तो आंसर हमारा क्या बनेगा राइट अंसर डी बन जोडने का पहला परियास था इनका तो इनके द्वारा जो एलिमेंट्स दिखाए गया था वह आठ ततो का जो है प्रथम ततो के गुन के समान था जैसे लिथियम बेरेलियम बोरान कार्बन नैट्रोजन अक्सीजन फ्लोरीन फिराता था सोडियम मैगनिसियम अल्वूनियम इनका था निवलेंट्स के अबर तसारनी महत्तम कैल्सियम तक पालन करता है निवलेंट्स का हमने जो अभी बताया है लिथियम बेरेलियम बोरान कार्बन यह सब ही जो है यह निवलेंट्स के अक्वाडेंग ही हमने बताया है आंसर तो यहां भी बनेगा अगला देखे हें फरकार जोह कुल कितने सह संझोजी बंधन होते हैं कि तो कुल कितने हो जाएंगे इस में Pues जो Эइस में टोटल हैनिक फाइटा समुक्र изменaut है कि पोधे में क्या नहीं पंधे लाला जल में बाथा मौसों से अलग होती है तेरीडू फैटा फार्ण और फार्ण किस्म के पोधे होते हैं आनत पति वो तरह होती है ठेरीडू फैटा यहीं घूणा सुविख्शित । jersey अगला दखो के भगॉलिक द्रिस्टी से भारत का अक जान्षी विस्तार जो है क्या है यह आपको बताना है तो क्या है बताओ देखो गे आठ डिग्री चार मिनट नौर्थ से ले करके 37 डिग्री छो मिनट नौर्थ के बीच में है यह भारत का जो है भागौलिक दिरिस्टी आंसर बनेगा राइट एंसर सी अगला क्या है हमबन टोटा लिए यह इंडोनेसिया में सवाइर पंधर इंडोनेसियाँ अगला कोश्चन देखेगा बोल के रहा है चुखा जल पर्यूजना किस देश में विश्थी था चुखा जल पर्यूजना बताई यह कहां पर भूटान में है आंसर बनेगा डी भूटान फुगाटो नाम से पता चल ला है फुगाटो करनाली तामा कोशी और अरुन यह तीन हमने अभी तक जल में दिबांग कहां पे हैं बंगला देश विक्तोरीया या फिर एक और कोट माले यह तो कोट माले यह सरी लंका में कोट माले और विक्तैक्हे जला पर लेआ अगला देखे बिहार में अंतर प्रदेशी अंतर देशिये प्राधिकार NINI का छेत्री करयाल है कहां अवस्तित है कहां पर है पटना में है आंसर बनेगा सी पटना NINI का पूर्ण रूप होता क्या है नेशनल इन लैंड नेविगेशन इंस्चूट होता है एन आई एन आई की अस्थापना 2004 में भारती अंतर देशी जलमार्ग पराधिकरन के दौरा किया गया था अब देखें जो जलमार्ग पराधिकरन था आई डवलू ए आई इसका मतलब क्या होता है आई डवलू ए आई का मतलब होता है इसका पुल्रूमार्व इन लन्ड वार्टरवे औथ रटी अफ इंडिया होती है इसकी अस्थापना लाक।चा हो यह मुठा है इसका है और का हेड़यू कर्ण के अंधितb है ने दिल्ले में भारत में कुल नागम्मे की लंबाई कितनी है जोदा हजार पांसो किलो मीटर है निमलेखित में कौन सर्वत चुकोटी का कोईल है पताई आंसर क्या बनेगा राइट अंसर भी एंथरा साइट है इसमें 90 परतिसाथ से अधी कारवन इसमें पाई जाती है अगला कुशन देखिएगा निमलेखित में से कौन सा एक कथन जो ह सही नहीं है एक कथन जो सही नहीं है वो कौन है तो भारत में गुजरात में सबसे बरा समुंतर था है ये बिल्कुल सही है भारत में जोग जल परपात उस्तम जल परपात है बिल्कुल नहीं भारत का मरीन भारत का मरीना समुंतर तमिलाडू में स्थित है बिल्कुल सही भा प्रितम यहां पर क्या दिया है जोग जलब्रपात जोग जलब्रपात या गर्षुपा को महात्मा गांधी जलब्रपात भी कहा जाता यह करनाटक राज्य साबरबती नदी परिष्टी थे उसके उचाई लगभग कितना है दो सो तिरपन मीटर है कुछी कल भारत का सबसे सबसे लेखक और राम जई राजन राजन भारत के पुर्व अरबवर्लर रह चुके हैं था और संजुका संजुक्त राष्ट का मुख्याले का है बताएगा संजुक्त राष्ट का मुख्याले तो आंसर क्या बनेगा राइट असर डी न्यू योक में हैं संजुक्त राष्ट का मुख्याले अगला कुशन क्या है 24 अक्टूबर को युए ने दिवस मनाते हैं हाली में हीम तेंदुआ को कितने राश्टी पर्तिक घोसित किया है किसने जो है राश्टी पर्तिक घोसित किया है कुण सा देश है यह देश है किर्गिस्तान हीम तेंदुआ को राश्टी पर्तिक घोसित कि है क्रिगिस्टान ने हाली में एक सो साथ मिलियन डॉलर आंसर बनेगा सी एक सो साथ मिलियन डॉलर एडीवी का मुख्याले कहां पर मनीला फिलिपेंस में अस्थापना कहुत हैं 1966 में अगला देखिए फरवईद हो है 24 में राश्पती द्रोपती मूर्मूर द्वारा भारत के नए लोगपाल के रुप में किसे निख्त किया गया है तो भारत के नए लोगपाल जो है कौन बने बने अजय मानिक राव खानी विलकर बने आपको बता दे कि भारत के प्रथम लोगपाल एक भरस चार विरोधि प्रादीकरन निटाय जो भारत गनराज्ये में सार्वजनी खेट का प्रजिश्यू करता है लोगपाल का जो है पद कहां से लिया गया है हमारे समीधान में तो स्विडेन से लिया गया है एक्स कोशन देखेंगे हम लोग तो निमलिखित में से कौन सा चक्रबाद जो है मई ऑपन दोहचोविस महिला एकल खिताब किस ने जीता है कौन जीता है नाम है लिए गाइस्विटेग आंसर बने गाए इसविटेग जीती है टेनिस किलारी एंड्रे STEVE ने दोहचोविस मेरिड ऑपेन पूरुस एकल खिताब जीता है मेरिड सहरá जो है एसप्पेन की रजधानी है इस्पेन के कार्लोस अलकराज और पोलाइन के एगाइस्टेक करम से 24 का फ्रेंच ओपन पोस्कार पुरुस और महिला में टेनी सेकल खिताब जीते हैं किसी समकों त्रिभुज की भुजाएं समनांतर से रेनीम हैं तो वे समानुपाती होंगी आपको पता हैं कैसे समानुप टो आप देखोगे पहले ही अप्तन उठागे देखो 2 और 4 वाले कोई भी इसमें 24 रों या फिर 4 पांच जो आपको मत्स चलूँ हम 2 और 4 लेते हैं 2 और 4 प्लस कितने हो सब्सक्राइब रहे है नहीं हो रहे है ना अगला उठागे तीन हो जाएंगे तोज फिर सद्सकरDयों कितने वह होद नो होंगे यहां पर जैसे दो 20 hew dot 20 whole Reporter 25ो يो कि एभ्य दोनों किकि दोनी आट कितना हो 20 शोंत्बॉस फान का हुए में 25 डी राइट एंसर होग जाए अगला देखोगे तक भूलकर साइन जो है 44 डिगरी बट्टे कोस 46 डिगरी प्लस साइन स्क्वार सिक्स्टी डिगरी माइनस कोस 45 प्लस तेक 60 डिगरी का मान आप तो यह बता दो कि यह थोड़ी है 44 और 46 वाली तो इसे साइन में हम लोग चैंज कर लेंगे 46 गटा लेंगे तो मतलब हमारा साइन में बदल जाएगा तो यह दोनों कटके एक आ जाएगा अब देखें साइन साइन साट की वैलू क्या होती है रूट 3 वाई 2 होती है न चलिए इसका भैलू रखते हम लोग यह तो वन हो जाएगी काड़ेंगे तो ठी प्लस साइन साट की रूट 3 वाई 4 का होल स्क्वार तो सीधे आप करना दो कितना 3 वाई 4 हो जाएगी तो हम लोग सीधे रखते हैं 3 वाई 4 ठीक है माइनस कॉस 45 का बताओ उस 45 की वैलू होती है 1 वाई रूट 2 वन बाई रूट का होल स्क्वार करो वन बाई 2 हो जाएगा वन बाई 2 रखो प्लस सेख साट सेख साट का वैलू होता है दो तो चलिए 2 और एक 3 हो गई यह ठीक है तीन को इधर रख दो अब इसका लसे लो कितनी हो जाएगी च सब्सक्राइब कि यहां पर हमारे पास एक एक सो पंचानमे मीटर उची चटान की चोटी से एक मिनार के सिर्ष और पाद के अवनमन कुल करम सह नब 30 दिगरी और 60 दिगरी है तो मिनार की उचाई हमें मीटर में ग्याद करना है कि कितना है चलिए हम बनाते हैं और देखते ह कि आंसर क्या रहा इसका देखें यहां पर एक हमने मिनार बनाया ओके यह हमारा उन्नायन कोल होगे यह 30 है यहां पर ठीक है और यह कितना है 60 दिगरी है 306 होगे और यह टोटल जो है यह कितना 195 दिया हुआ है 195 चटान के चोटी है और इतना यह जड़ी फाइंड कन ही यह वाली हमें तो यह कितनी हो जाएगी 195 में से होगे तो यह फी तो एच रहेगे तो 144 में से जटा दो यह निकल जाएगे तो इसमें यह दिया है तो इसे हम find कर सकते हैं तो आई हम लोग निकालते हैं जब P और B है मिन्स क्या होगा P और B है मतलब 1060 ले लेंगे 1060 equal P P कितनी है हमारे 195 B कितनी है तो B तो हमें नहीं पता 1060 का value root 3 होता है equal 195 by BC यानि BC की value कितनी आ जाएगी BC equal हो जाएगा 195 by root 3 होगी ना root 3 तो यह हमारा क्या आगया कितना आगया BC की value अब आप यहां पर हम करेंगे क्या कि यह जो BC आया है इसे हम लोग और क्या कर सकते हैं तो रूट इसमें भी कर दो रूट 3 और रूट 3 में गुना ये रूट 3 से जो हमने देख रहे थे अब इसे करेंगे क्योंकि यह तो निकल गई यह हमारा कितना गया इतना जब यह इतना है तो यह यह नहीं निकल दाएगा तो आई हमें भी दिया है तो हम एच एक फाइंड करना है तो क्या करेंगे यह रखेंगे क्योंकि इसकी वैलू हमारा 30 था तो तैंन थर्ती का वैलू एंथर्टी इकवल क्या है हमारे पास गो एक सोनठावे मानस एच और नीचे किसे डिया है एक सोनठावे सी ता Ciao वन और मल्टिपल तहां पर रूट 3 और बाई 195 यहीं न होगी अपोजिट चस्ट इसका हो जाएगा तो चलिए अभी से हम लोग डिविज्वल करते हैं तो यह इससे मल्टिपल यह इससे मल्टिपल होगा क्रोस मल्टिपल कर देते हम तो कितना हो जाएगा एक सो पंचाणवे गुन्ने तीन माइनस तीन एक सो पंचाणवे आप गुना कर दोगे एक सो पंचाणवे माइनस एक को माइनस रूट 3 गुन्ने रूट 3 ततीन आ अब आगे नेस्ट करोगे यहां से एच की भैलू निकालोगे तो एच उधर भेज दो प्लस में आ जाएगी ठीड़ी एच की भैलू कितनी हो जाएगी ठीड़ी एच इक्वल हो जाएगा आपका एकसो पंचानवे गुन्य दो बट्टे तीन हो जाएगा एच हटा दो यहां स तो तीन शक्राइट तीन पंचे पंदर गुन्य दो पैसट दूने एकसो तीस आंसर बन गए राइट एंसर डी नेक्स कूर्शन देखिए क्या कि किस मान के लिए समीकरण जो हमारे पास दिया एकस स्क्वार माइनस के प्लस वन एकस प्लस फोर इक्वल जीरो के मुल जो है बराबर होंगे तो देखें यहाँ पर आपको पता होगा कि x2 plus bx plus c नहीं बलकि हमें find करना है क्या पीए स्क्वार माइनस 4ac equal क्या है 0 dv है न जालिए वीए स्क्वार यहाँ पर हमारे पास बीए स्क्वार इक्वार ओर एसी हो जाएगा ओर आपका एक वहारी दिखाए यहां पर प्लस वं का होल स्कृर्ट इक्वल और एक इतना दिए है चारघु का सुल्ला हो गए और इधर इसका के प्लस वन और इसका आप पर फर्मुला बना सकते हैं श्कृर्ट प्लस फिया थी अभी तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा k square plus 2k plus 1 equal कितना हो जाएगा 16 तो k square plus 2k minus 15 क्योंकि यह 16 इधर 1 घट जाएगा तो k square plus 2k minus 15 हो जाएगा equal 0 होगा तो यहां से 15 और k हमें चाहिए कैसा हो ऐसा है कि 2 घटे तो आप 3 पच्चे 15 कर सकते हो और 5 में से 3 घटागों देगा तो दो बच जाएगा तो यानि क्या जाएगा हमारा equation k plus 5 एक common होगा और 1 होगा k minus 3 equal 0 यानि k की value कितनी आजएगी k की value 3 आजएगी तो k का हमारा value find करना था तो k का कितना आगे option number 3 आगे और 1 minus 5 यानि कि आप a और c दोनों बोल सकते हो क्योंकि प्लस में था तो k का value minus 5 भी तो आप बोल सकते हो option d यानि करेक्ट हो गया अगला कोशन देखिए च्छों मेतर बैठे होगे ठीक है एक सीधी पंक्ती में उत्तर की उम्मुक करके मतलब सभी उपर उत्तर की उम्मुक करके बैठे हैं तो चली हम लोग इनको करते हैं पहले हम लोग लेते एक line six वैक्ती है ठीक है एक दो तीन चार पांध छे टुटल च्छे वैक्ती बचेंगे अब देखें बुल क्या रहा है कि केवल तीन वैक्ती जी के दाई और बैठें जी जी के दाइंओर जी जड़ी यहाँ है इनके दाइंओर कितने थीन एक दो तीन णरेटकी बेथ हैं अब मोई दोबेनों किवलड़ भाणती जी और इक के बीच में Jest जी और इ तो और लास्ट में होगा बिंस तभी yr बैठा होगा तो यहां पर होगा तभी इसके दायोर और जी के ठीक बाइलव बैठा है यह और ऑफ एक निकट परोसीद नहीं है एच और एच जो है का निकट परोशन है मतलब एच यहां पर होगा तो बच गया एक डी और उसी नहीं अब पुछ रहा है कि जी और एक बीच में कौन वेक्टी बैठें जी और एक बीच में एच और डी एच और डी ऑप्षन नमर आपका राइट इंसर डी बन गया नेक्स परोशन देखीगा यहां पर बताना है जैसे दिया हुए क्या कि हकलाना बातचीत तो इसके लिए क्या होगा बताए हकलाना से बातचीत यानि बनेगा द्रिस्ट वैसम में द्रिस्टी आंसर बनेगा राइट अंसर यह होगा अब देखिए प्लस का माइनस बदल दिया देखो कि यह डिवाइड में बदल दो मैनस से प्लस में बदल दो अपके पास 50 थे ने क्सक्थ मानो मस्तिक्स का ग्राम में वजन खितना होगा यह आपको बताना होगा बताए कितना होगा तेवह 1234 के आंजर मस्तिक्स जो मानो सरी के Şu ंपी प्रासारण अनंग है यह एक आदेश और नियंतरन तंथर का तहत और करता है मानो आझ समय क्रेनियं साव्षित रहता है मानो मस्तिक्स आप्सत भाड़ लगब Like'd जोन दक होता है मेनिन जहेज नामक जो एक आवरान पाई जाता है इस आवरान के तीन अस्तर होते एं、सहनन का होते हैं, तो अर्कहन अंद अंडूर McM लेक्स के ति वर्भी पत्र होते हैं क्या उन्हें कहते हैं उन्हें कहते हैं तो ने में तोफाइटा का जो है उपसंग है अवरिती बीजी पादप जो है बिभीन परकार के आवरणों पाया जाते हैं अधिकांस जो है आवरिती बीजी स्वपोसी होते हैं अगला क्या है नर्परजनन तंत्र के कौन कौन से अंग में जो है मुख्य अनुवांसिक समागरी पाया जाते हैं बताई कौन कौन से है वह सुक्रानु करेक्ट अंसर बनेगा बीज सुक्रानु सब जो है यूनानी सब्द असपर्मा से उत्पन हुए जिसकार्थ होता है तक को क्या कहते है तो इसका कहते हैं कोले नाई काम कोले नाई काइमा कोले नाई काइमा कहते हैं अगला है निमलिकित में कौन कोसिका विभाजन को प्रुत साहित करता है कौन करता है तो यह करता है साइटो काइनीन आंसर बनेगा है साइटो काइनीन बीजों के अंकुरन को प्रेरीत करते हैं यह 500 कलिकों को भृष्धी को शुरू करता है अगला है まनों कपाल में अस्थियो्स कि संख्या कितनी होती है पता दिजह कितनी अठ होता है और चहरा में 14 होता है कान में घुर्पटी में 29 होता है और कान में एक कान में तीन और दूसरे कान में मतलब दोनों कितने होते हैं छे होते हैं और एक हाथ में कितने होते हैं तो एक हाथ में तीस होते हैं और दोनों हाथ को मिला ले तो साथ होते हैं साथ फस्ति हैं होती है अगला कुछ ने किएगा बुल ला है क्या कि वरीकों में मुत्र के निर्मान में सामिल दी गई तीन परकडियाओं की सही अनुकरम निम्लिकित में भी कल्प में दिये गई है वो कौन है बताना है अपको तो आप देखोगे इसमें कि निस्यंदन चैना है लन्द काण कैंद्य आंसर क्या बनेगा पादप में पतियों तथा अन्यकोुमन वायविये भागों की जो है बाहे तोचा में छोटे-छोटे चित्र पाया जाते है इने क्या करते हैं रंद कहा जाता है अगला और लास्ट कुश्चन हापका क्या है कि मानों के पाचन तंत्र में होने वाली कौन सी किरिया जो है गंदगी पर साबुन के पाइसी करण के किरिया के समान होती है कौन सी है बताइए तो जो है पीत लवन द्वारा बरी वसा गोलिकाओं को छोटी गो बताइए é बताइए